गलनांक Melting point और क्वथनांक Boilingpoint में क्या फ़र्क है? जैसे ठोस पदार्थ पिघल गया और ये द्रव जो है ये वाष्प में बदल गया, मतलब ठोस को ऊष्मा मिली और ये पिघला, और द्रव को ऊष्मा मिली तो ये वाष्प में बदल गया। ये तो हमें दिखाई दे रहा है। तो फिर ये गलनांक जिसको हम Melting point कहते हैं और क्वथनांक जिसको हम Boiling point कहते हैं, ये क्या है? वास्तव में Melting point या गलनांक और Boilingpoint या क्वथनांक तापमान है, टेम्परेचर है। अब ये कौन सा टेम्परेचर है? तो जो गलनांक होता है वो ऐसा टेम्परेचर या तापमान होता है जिस पर कोई ठोस पिघलकर द्रव बन जाता है। तो जिस टेम्परेचर पर या जिस तापमान पर कोई ठोस पिघलकर क्या बनता है, द्रव बन जाता है, उसे हम क्या कहते हैं? गलनांक कहते हैं या Melting point कहते हैं। मतलब मेल्ट होना मतलब पिघलना। तो वो ठोस पिघलकर क्या बनता है? द्रव बनता है। तो वो टेम्परेचर जिस पर कोई ठोस पिघलकर द्रव बन जाता है उसे क्या कहते हैं? गलनांक कहते हैं। और फिर क्वथनांक या Boilingpoint क्या है? जिसमें द्रव क्या होने लगे? उबलने लगे। तो हम कहेंगे कि वह तापमान जिस पर कोई द्रव उबलने लग जाता है, बॉईल होने लगता है, उसे क्वथनांक या Boilingpoint कहते हैं। तो देखिए, मेल्ट मतलब पिघलना, तो ठोस पिघलकर जब द्रव बन जाता है जिस टेम्परेचर पर, उसे कहेंगे Melting point या गलनांक। और वह टेम्परेचर जिस पर कोई द्रव बॉईल होने लगे, उबलने लग जाए, तो उसे क्या कहेंगे? Boilingpoint या क्वथनांक। तो ये है हमारा गलनांक और क्वथनांक में पहला अंतर। अब गलनांक किसका होता होगा? डेफिनेटली गलनांक जो है वो ठोसों का होता होगा। और क्वथनांक किसका होता होगा? तो क्वथनांक किसका होता होगा? क्वथनांक द्रवों का होता होगा। तो ठोसों का गलनांक होता है और द्रवों का क्वथनांक होता है। तो ये तो बहुत ही आसान बात है, क्योंकि हम यहाँ ठोस की बात करेंगे, ठोस पिघलकर द्रव बन जाता है। ऐसा टेम्परेचर जिस पर कोई ठोस पिघलकर द्रव बन जाता है तो उसे Melting point कहते हैं। मेल्ट मतलब पिघलना, तो उसे गलनांक कहते हैं ना, Melting point कहते हैं। और वह तापमान जिस पर कोई द्रव बॉईल होने लगे, Boilingpoint है ना, द्रव उबलने लगे, उसे Boilingpoint कहते हैं, क्वथनांक कहते हैं, है ना। तो ये किसका होगा? द्रवों का होगा, क्योंकि यहाँ बात द्रवों की हो रही है। तो क्वथनांक किसका होता है? द्रवों का होता है। और गलनांक किसका होता है, होता है? ठोसों का होता है। अब तीसरी और महत्वपूर्ण बात, जैसे यहां हम देखें तो हम देखते हैं कि ठोस को क्या होता है, ऊष्मा के रूप में ऊर्जा मिलती है और ठोस किस में बदलता है? द्रव में बदलता है, ठीक है ना भाई। ठोस को क्या मिलती है? एनर्जी मिलती है। किस रूप में मिलती है? हीट करते हैं। तो ठोस को जब आप हीट करते हैं, है ना, गर्म करते हैं, तो हीट के रूप में या ऊष्मा के रूप में उसको एनर्जी देते हैं, तो वो किस में बदलता है? द्रव में। और द्रव को फिर अगर आप हीट के रूप में एनर्जी देंगे या ऊष्मा के रूप में ऊर्जा देंगे तो वो किस में बदल जाएगा? गैस में बदल जाएगा। अरे भाई, आप जो है आ, अगर बर्फ़ को बाहर खुला छोड़ दें तो थोड़ी देर बाद क्या होगा, वो क्या करेगा, वो पिघल जाएगा। मतलब उसने क्या किया, ऊष्मा ले ली, है ना, ऊष्मा ली किस रूप में ली, एनर्जी के रूप में, सॉरी एनर्जी किस रूप में ली, हीट के रूप में, और ले ली और वो पिघल गया, तो वो किस रूप में आ गया, द्रव रूप में। और अगर आप उसको और एनर्जी दे दें, है ना, तो उसको आप गर्म करने लगे तो क्या होगा, वो गैस रूप में बदलने लग जाएगा, वो वाष्प के रूप में बदलने लगेगा। तो ये सीधे सीधे हमें समझ में आ रहा है कि ठोस को अगर आपने ऊष्मा दी तो वो द्रव में बदल रहा है, और द्रव को ऊष्मा दी तो आप वो गैस में बदल रहा है। मतलब ठोस को एनर्जी देने पर द्रव बन रहा है और द्रव को एनर्जी देने पर गैस बन रहा है। तो डेफिनेटली क्या हो रहा है, हमें इसे समझना होगा कि जो गलनांक या Melting point है वो क्या दर्शा रहा है। वो दर्शा रहा है कि ठोस पदार्थ के कणों के बीच जो आकर्षण बल है उसका सामर्थ्य कितना है। ये कौन बताता है, गलनांक बताता है कि ठोस पदार्थ के कणों के बीच आकर्षण बल का सामर्थ्य कितना है। मतलब उसको ठोस से द्रव में बदलने के लिए कितनी एनर्जी आपको देना पड़ेगी, कितनी ऊर्जा आपको देना पड़ेगी। जितना ज़्यादा आकर्षण बल का सामर्थ्य होगा उतनी ज़्यादा आपको एनर्जी देना पड़ेगी, तो ठोस किसमें बदलेगा, द्रव में बदलेगा। तो गलनांक क्या बताता है, गलनांक बताता है ठोस पदार्थ के कणों के बीच के आकर्षण बल के सामर्थ्य को। और क्वथनांक क्या बताएगा, क्वथनांक बताएगा, देखिए ठोस की जगह आप लिख दीजिएगा द्रव, तो द्रव पदार्थ के कणों के बीच के आकर्षण बल के सामर्थ्य को बताएगा। तो देखिए क्या चेंज आया है, यहाँ ठोस की जगह क्या लिखा है, द्रव, यहाँ भी ठोसों की जगह क्या लिखा है, द्रवों, ठीक है ना। तो यहाँ हमें समझ में आ रहा है कि गलनांक जो है वो ठोस पदार्थ के कणों के बीच के आकर्षण बल को सामर्थ्य, आकर्षण बल के सामर्थ्य को बताता है, और क्वथनांक द्रव पदार्थ के कणों के बीच में आकर्षण बल के सामर्थ्य को बताता है कि ये द्रव के जो कण हैं इनके आकर्षण बल का सामर्थ्य कितना है, मतलब उसको कितनी हीट देना पड़ेगी कि वो द्रव से किस रूप में बदलेगा, गैस रूप में बदलेगा या वाष्प रूप में बदलेगा। तो इस तरीके से ये गलनांक और क्वथनांक का अंतर हम समझ सकते हैं कि गलनांक मतलब Melting point, वह टेम्परेचर जिस पर ठोस पिघल कर द्रव बनता है, और क्वथनांक मतलब Boiling point, वह जिसमें द्रव उबलने लगता है, वो टेम्परेचर Boiling point कहलाता है। डेफिनेटली ठोसों का गलनांक होता है और द्रवों का क्वथनांक होता है। और गलनांक क्या बताता है, ठोस पदार्थ के कणों के बीच के आकर्षण बल के सामर्थ्य को बताता है। वहीं क्वथनांक जो है वो द्रव पदार्थ के कणों के बीच के आकर्षण बल के सामर्थ्य को बताता है। धन्यवाद।